हेलो एन गुड मॉर्णिंग स्ट्डुट्स माइम इस वी जय आज हम दगेंगे ए स्टंडर्ड मराथी चाप्टर नमबर टू मी चित्रकार कसा जालो चित्रकार मतला पेंटर तो इसके लेखे के लमा कडू लमा कडू लेखे के ने क्या पता है इसमें देखो निसरगा चा सा अनिक मार का सा पड़ता है लेखका ने स्वानु भाथ निया पाठा सांगितले आए मतलब लेखक ने समें क्या बता है कि निसरगा नेचर के सहवास में रहो गए तो हमें क्या होता है हमारे अंदर जो उबजद उबजद मतलब पैदाशी जब बच्पन से बच्पन से मतलब कहीं पर जाने के बाद कुछ देखा तो हमारे में कुछ कलपन आ गई और कुछ आइड़ा जाते हैं फिर उसको पर लोग उसको करते हैं फिर इंप्लिमेंट करते हैं और फिर कुछ नए ढून निकालते हैं तो यह जो है लेखक ने अपने अनुभों से लेखका कर अनुभों से लेखक ने की हैं यह जो लेखक ने जो जूब किया की है जो एकस्प्रेंस उनके में आया था जो उनहींने experience किया है। उसके बारे में लेख़गा है। मैं बताएगे उनके life में ने कैसे experience किया था। तुमहाला संग्ना रहे है। प्रतम निसरगा। सबसे बहु के बारे में उनुने बताया है। कि निसरगा, आपन निसरगात कदी ही विसरु निसरगाला कदी ही विसरु चलना नहीं, लेखक ने बता कि निसरग जो है, इस निसरग को, इस वातवन को, इस माहल को, हम लोग कभी भी भूल नहीं सकते, उसे भूल कर नहीं सकता, इसे हमें हमेशा याद रखना है, कि यह हमें बहुत कुछ देता है, त्याच्चा विरुधात नजातत मर्जित रहना के हुआ या अपला फाइदाचा है, उसके अपोज में कभी मच जाओ, उसके अपोजिशन में कभी मच जाना, उसको जैसे बनते रहो, जैसे वो चाहता है, जैसे बहुत बारिश हो रहे तो बहुत बार लेकिन तुमने यह देखा कि इन्वाल्मेट में उसमें से क्या चेंजेस है, पॉलुशन कितना काम हो गया, मुंबई पुनी दैसे मेट्रो सिटीज में पॉलुशन कितना काम हो गया, क्यों कि वेहिकल्स ने चल रहे थे, तो मतलब कहीं ने पर फाइदा तो हुआ यह इसलिए हमेशा हमें नेचर के साथ में रहना चाहिए, उसके आपोज में कभी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि यह हमारा पालन पोशन भी करता है, निसरगे से, जंगल में बहुत सरे चीज़े मिलती है, तो कि जो फॉरेस्ट होते हैं, वो फॉरेस्ट के होते हमारे नाचरल लिसर्से अबन चाहिए, और यही जो निसरगे हमें कहते हैं अलगले टाइप की कला, अलगले टाइप के आठ आठ हमें सिखाने का काम निसरगे करता है, निसरगे ढूंडा तरहा, तुम्हाला सरजन चाहवाटा, आप सुक सापधिल, ढूंडो उसमें, नेचर को ढूंडते रहो, ढ तुम्हारे सर्जन, सर्जन मतलब बहार, बहार के रास्ते तुम्हें अपने अपस मिलते रहेंगे, आता तुम्हाला माजिद गोश्ट संक्तो, माजव प्रात्यमिक जिक्षन एक अलहांशा खेड़ा जाल, अब लेकक अपनी कहानी बता रहे, लेकक कहता है कि उनकी जो यह गाव कैसे है, निसरगरम है, मतलब वहाँ पे नेचर मतलब जिसे नदी नाले, पहाड बहुत कुछ है, और सूसंस कुछ, मतलब पढ़े लेके लोगों के वहाँ पे, उके अच्छा गाव है, घंदराट जंगल, ठीक फॉरेस्ट है, दूथवड़ी बहुन वहारन है, दूथवड़े मतलब दोनों बैंक, दोनों जो तीर है, दोनों तीर भर के बहने वाले, मतलब फुल फ्लेज में भरने वाले रिवर है, निरे डोंगर, पहाड़े, हिरवी रान, जंगल है, जापे सदा बहार सदा, मतलब जो लिवज वहार हरे रते, अवखा आनदी आनद, और बहुत मतलब खुशाई खुशाई वहार पे, अश्या बाता वरनात मांसातली, सरजन शिल्ता उफ़ाण आलिनाई तर नवलत, और ऐसे माहौल में, मतलब बलते हैं, एक पूरा माहौल है, एक दम पूरी तायरी है, तो उसमें तुमारे अंदर का जो कलाकार है, तो कलाक कर सकता है, कोई चित्रकार है, तो अपना वो ये निकालेगा, स्टैंड कैन्वास निकला कैन्वास के उपर अपना ट्राइंग करता रहेगा, कोई अगर लेखक है, तो लेखक लिखता रहेगा, तो हर एक अंदर मतलब जो कलाकर उसके कला क्या होती है बाहर आती है, नहीं अचित्रकार के बाद भी इतनी अची सिनरी होने के बाद भी उसके निर के कलाकर क्योंने जा गया, माज़ा एक मित्र होता, अम्हाला खूप वाटा है कि आपन चित्रकाढ़ावीद, पन काय करना रहेगा, लेखक ने का कि उनका एक दोस्त है, उनको हमेशा ऐसे लगता था कि उनके बहुत सरे ट्रॉइंग करने हैं, लेकिन करेंगे क्या, आम चगड़े कसलिस साधन होते, उनको कोई सामन नहीं है, कोई इंस्ट्रॉमेंट नहीं है, ड्रॉइंग करने के लेटलिस बोलते हैं, पेन, पेंसिल, एरेजर, पेपर, ये सब जाना कलर्स चाहिए, तो य पर भी उनके पास नहीं है, अभ्यासाच चे एककस होई, पढ़ाई करने के लेए, उनली वन नोड़बुक, पार्टी वार लिना चे एक पेंसिल, और स्लेट, पार्टी मतलब स्लेट, स्लेट के उपर लिखने की एक चौक है, तीचे तुकड़े धली तरी सांभाल नो आप सबसे बड़ा प्रोब्लम कहा था, चलो यह पेपर कही से मिलेगा, कलर भी कैसे उठा लेंगे, लिए सबसे बड़ा घर कुछ प्रोब्लम था, तो वो था और डर था, धाक मतलब डर, अगर डर था तो यह था कि ट्राइंग के आवा घर्वालों को पसन पसन नहीं, ना घर् ब्राइग को स्कॉप नहीं था, ड्राइग करना मतलब टाइम पास करना, वात्रड पाना वट्टाइचा, मस्ती, टाइम पास ये सब लगता था, वह बतलना बीन मतलब का काम है से लगता था, वैशाक महने अतलो उन कर्प उन टाक नार आसाएचा, अम्मी गावात ले शकडि सब नदी का डोहा vitr Justug गाव के सब बच्चा आती नदी का डोहा मत हो च्टा सा पॉंड मत होता है लिए जिसमें पानी थहरा हुआ marc जिसमें शुख भानि मत हो n За लिकशाल सब अग जिर नपानी ia. तो पाने में ठंडी लगते हैं तो वापस बैंक पर आकर बैठना है, किनारे आकर बैठना है, काथा लगत खूब खड़क होते, पाने चाह प्रहाम और गुल-गुलित सपट थे और काथ मतलब जो किनारा है, किनारे के यहाँ पहुत सरे पत्थर थे, लेकिन उसको पर से हर सा सपट जले, एकदम प्लेन हो गए थे, लाम रुंद पसर ले और लंबे तक फैले हुए, अम्हारा तितत अमसा क्यानवास सापड़ा और वही पे लेकर को अपना क्यानवास मिला, या भले आत हो लेकर खड़का वर मनसोगत चित्रा काड़ता एनर होती, पन कशा ना काड़ क्यानवास मिला है, यह जो क्यानवास है, इस क्यानवास के ओपर मनसोगत, मन भरने तक ट्रॉइंग कर सकते हैं, लेकिन ट्रॉइंग करेंगे कैसे, पन कशा ना काड़ना है, कैसे ट्रॉइंग करेंगे, तो ही मारगा सापड़ा, चलो ओ भी रास्ता मिलेगा, there is a wave होते हैं मतलब जहाँ पर इच्छा होते, वहाँ पर रास्ता मारगा तो अपने आप मिलता है, अगर तुम्हार ओंदल विल पावर है, तो तुम्हारे रास्ते अपने आप खूलका सामने आएंगे, तो में रास्ते मिलेंगे, अम चाय त्या भगा तामबुस रंगा सा मूरूम, ता दगड आपट लेकिता अच्छी प्यूडी प्यूडी फककी पड़ते और वो पत्थर है उस पत्थर को पिसने के बाद या फिर अप्टकने के बाद उसकी पावडर बनते यलो कला की प्यूडर फककी मतलब पावडर तो पावडर वह होती थी अगदी पिठा सर क्यासते और एक दम आठा आठा कैसे एक दम नरम होते ना वैसे हवत असा पानी घत लगी प्यूडा रंगा तयार और फिर पाउडर है पाउडर में जैसे जितना चाहिए उतना पानी डालो राइट और पानी डालने के बाद एल्लो कलर रेडी वैसे खड़क ओला करुड़ा आनि खड़का और चित्र रहाट नी norum yard मतलो जो पत्थर है नरम इनके पथर जैसे कादधवास के पत्थर के रूप में डेके पत्थर इसे ये कलर थोकिलाया मुला है, तो जिए तुम्हारे कुछ करता है जैसे पत्थर के क्छा करना है, तुम पट्ठर कॉसके लड़ी मिलता है। गुडगया वर टेक उन रेक काड ने दंगा हुए चो और फिर घुटने के बल गुटने के बल ऐसे बैटके उन लोग लाइन ट्रॉ करना शुरू करते हैं सब्सेड़ करते हाथ रखले सब्सेड़ करें पीछं मुट करने के बास चया हा यह sia काड पूर नीके बल और पीच्छे मुट करने जना के बास फिर पीचह मुट के देखा तो जोSu content strict here पहले जो गिल्ला पथर है तो उसकी वज़े से जो स्टार्टिंग जो लाइन ट्रॉख कि ए उसकी दो बज़े से उसकी बज़े के वज़े से उव रेड करके लाइन वह पर नदर आती है तुमने देखा को नगए चॉक होता है चॉक को पाने में भीक होते हैं तो जहापे हम मतलब ऐसे चॉक से जब लाइन ट्रॉर कर हो तो दीख दीखती रहें लेकिन फोड़ी दर के बाद ऑसके जब बाद भॉटर ही पानी है वो और सुखने के बाद ओए घ। दीखायां देती है रहे है तो अनकी सुरसुरी सुरसुरी मतलब और जोश आ जाता है तपने खड़का और टेकून टेकून गूडग्या ची शाल तो जाए चीने और जो पत्थर है पत्थर पुरा गरम पत्थर है तो पत्तर के ओपर गुटने रख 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 चिल जाते थे कभी-कभी उसके अगल दिन असकीन उपर की इस विलताब रैशिस आते थे लेकिन उसकी हम नहीं आता था ध्यान नहीं रहता था था क्योंकि जोश और ट्रॉइंग करने का इसके तरह थे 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 लिए खेलते समय कहले गिर जाते कभी-कभी इंपने लगता भी है तो लिए तो इसके ओपर दियान लेदे नहीं कर दो दो सब्धिसें ग्रावड में क्रिक क्योंकि उनकी जो होबी है, वो होबी पूरी करने को उनको मिल रहा है, और इस तरह से मग उभ्या खड़का और चित्रा करना शुरू जाला, और इस तरह से उस पत्थर के उपर ट्राइंग निकाला, ट्राइंग बना शुरू हो गया, चित्रा करना शुरू जाला, काही दिव दो डाचने काथिय। म कातेसी अहला से बार में बूरले dengan और जिला। 10alar कि जामदा रंगा में उसके आदेर रंगां। मतला उसके रंगे मीड सangen उसके परचने here मिलता होता है। नो पाने में बार बाति हए। अधा साओ difबाग उसके अंदर कुछ सीड्स है उसको पीसने के बाद उससे औरंज कलर मिलता है काही पाणांचा हिरवा केला और कुछ पत्ते पत्तों को उन्होंने पीसका उसका ग्रीन कलर बनाया सुने पांठ्र कुणे बांठ्रा क्लवा लार और दग्रा के पीऊड़ा होते हैं फिंवًभी चुन्ण पत्तर होते हैं तो इसे white color उसका फिर कुंकु कुम लगा थे वह red color है और पत्तर का पीला पीखण और तीन लकडी होती है, कोडी, कोडी मतलब एक दम नरम, तो वो जो होती है, वो नरम लकडी होती है, उसको आगे, आगे पॉइंट पे ऐसे, अगर तुम लोग उसको यह करोगे, तो उसका ब्रेश बन जाता है, अब यह जो ब्रेश है, ब्रेश भी रेडी हो गया, ताहानबुख और उसके बाद भूग पेस सब भूल जाते थे, और जो ट्रोएंग के लाूओ करते बैठ्टे थे, नजर जाएल, तु 생각 गितलब जाएल जितब्स पाएगोंट जा तुम ट्रोएंग देखने को मिलेंगे, थोड़े दिखानी पाऊलनी प्ह में आएज़ी घृते थे ते, वो जो हमारे ट्रॉइंग्स है और ट्रॉइंग्स क्या होते थे नदी में नदी के पेट में गायब हो जाते थे लुपत हो जाते मिजे का यह व्यक्ति गार्ट सांगत थे एक उधारन आहे उसने कि मैंने जो कुछ परस्रल गजो बताया वो एक एक एक्जाम्पल है निशर का किती प्रणा अप्ला देतास तो ही लक्षात एल लेचर हमें अपने तरीके से अपने इसाफ से हमें क्या करता है वो तुम्हें ध्यान में आएगा अगर तुम्हें गया यहां गया। साधना निश्वाई साधना करें तो मैं तुमारे पस कुछ इन्स टो बें तो यह फिर भी तुम आगे जा सकते हो जैसे लेकर ने कहा डिए का दू एक एक एकसांपल दो करके क्यों और अगे कुछ करने सकता तो आगे कुछ कई नहीं सकता आजे वांगे तो यह वापस पढ़ा कर में अगर तुम में तुम वापस पास हो सकता है अगर तुम पढ़ा होने हो तWhा थार ड्यक्नेचρεί नीज मुद्य पढ़ाते है तुम्हारे इच्छा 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 तुम्ह कम कम होते थे वैसे बारिश भी कम होने लगती है श्रावन के एंडिंग में पन नदी भाहता था था लेकिन नदी जो नदी में पानी बहिता रहता है आमसा क्यानवास मंजे खड़क मोकड़ा वहला पार चैत्र में उजाड़ाईचा और लेकर नहीं कि उनका जो क्यानवास मत मत्तर पाने से फ्री होते होते चैत्र मेंना मतलब एटलिस मार्च मार्च या फिर एप्रिल मेंना आ जाता था तब तक करना क्या है तोवर काय करा था तब तक करना क्या है त्यात्रोंस अम्माला माती सा नाद लागला और उसी में से मतलब मिट्टी के कलर बनाते मिट्टी क की होबी लग गए लाल भडग मौशार माती हाताला लोणने असर की वाटा चे रेड कलर की मौशार नरम मिट्टी है ना हाथ में बटल के जैसे एक दम नरम लगती थी मूर्ती कला वे असर ठला फिर उनके फ्रेंड से नो ने गा कि अभी इस मिट्टी से नो के इने करता था है पन हां मातीता खेले लपुन चपुन करावा लागे कधी गोठ्या चा माक्चा वादोला नाही तर गावातल मंदिरा जवल चा बकुल चा धाड़ा खाली आमसा उद्ध्योग तला चा गोठा गोठा मतब जहापे गाय बैलों को बांद के रगते तो कभी उसके पीछे तो कभी मंदिर है मंदिर के पीछे जाके उनलों के सारा काम करते थे बकुल चा धाड़ा खले बकुल नाम का पेड़ तर उसके पेड़ के निचे जाके यह सब उनका का काम चलता था मूर्तिया नुवारत थे लाकि काही कालन तला तड़े जाओन धास राच्या चा जुड़े जुड़े स्टाचु मूर्तिया बना कि उसको सुखने कले राका सुखने की अपज उसके मैसुरे मातलब जो पानी पुरा सुखने के ब democrNow में चूट जाते थे फिरणीं है मैं चॉड़े हो जाते हैं कि अभी आभी क्या करेंगे मूर्तिया बने टूड़ गई त्यावर काई तरी उपाई शोधायलत हवा होता और इसके पर कुछ ना कुछ तो उपाई कुछ ना कुछ तो आईड़ा लगा ही नहीं थी विचार करते लक्षात अलकि गाई सशेंड ओलास तना जसस अ पाई बार्स होते हैं यह उनके ध्यान में आया तब उन्होंने क्या किया अब मिट्टी और जो काव डंग उसको मिक्स करके उन्होंने मूर्ति बनाना ही शुरू कि और मूर्ति कुछ-कुछ मूर्तिया जो है टीकने लगी तरही जास्ता देवा ज़ला और बारिक-बारिक मूर्ति किंश को मूर्तिया जतनी chainsya नहीं टूटती है लेकिन पुछ दिन होने के बाद यह भी सुखन और इसके आंदर कवियो खत्म होने के बाद इसको भी उसको भी ग्रैक चा करिये तोटे थी अब कर ना क्या है अब ये भी अनसक्तिर बतलाब इनको कैसे ना कि मुर्थी ब्रहन के बदों कांटिनुज बहुत दिनों को वैसे के वैसे रहनी चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा था। अब करना क्या है वापस शुरू हो गया विचार मन्त्रेंका शुरू हो गया की करना क्या है। आमचागवात आठवड़ी बादर भरायाचा, आठवड़ी मार्केट, हपते में एक बार जो मार्केट भरता है वो भरता था मादू आयते कपड़े विखालायाचा, मादू नमका एक इंसान है, वो रेडिमेड कपड़े बेचने के लिए आता था सगला डोंगर भाग, फक्त पाई वाटा, पूरा क्या पहाड इलाका बस उसमें से पैदल जना के लिए फुट पाती है तो अपला माल घोड़े वर लादून आनायचा, वो अपना जो माल है, मतलब उसके जो भी कपड़े है, वो कपड़े वो घोड़े के उपर रखकर लाता था नांद्रु की चा ज़ड़ा खली दाठ सावली, पड़ाची, नांद्रु की पेड का नामे वहाँ पे बहुत थीक एसे चाव, और उसी पेड के नीचे, तो ज़ड़ा चा मोडी ला घोड़ा बांदून ठेवाया था, और उसी पेड के नीचे वो अपने घोड़े को तियाद बरेज धागे धागे दिशा उसमें बहुत सर और जो रहे देखा ल्गे यह दिख रहे हैं चाहिए जो रसी के दागे मिठी को पकड़ के रख सकते हैं तुमने कंस्ट्रॉक्शान लाइन में कभी तुमने देखा हैं वो पीलर बनाते तो प्लास्टर जोडर लेग ड वेलोग कि बनाते है और जाली बनाके बाद में उसके अंदरो मर्टी को पकड़ करती है वैसे ही जो गोडे की लीद में एक गोड़े की लीद में नुझे बनातों। क्रेक्स नहीं आ रहे थे केवडा अनंद थाला हे मला शब्दा सांगते ने फिर उस समें कितनी खुशी हो गई उसने को वार्ट में बता नहीं सकते मी माध्यमिक्षायत अस्ताना आर्किमडिज या शात्ना ज़ड़ा वाचला जाव माध्यमिक्षायत असमें सिर्फ ने स्च एक पढ़ाया उस समें अर्किमडिज आठीजि साइन्टीज 봤 उसका लेसन पढ़ाता त्याला है ह।षी तत्वाच्टी तोिसों साध्यावात र्या कोश्टी ते शोधत रहा था अर्केविडिस का था लव एसको जो भी चाहिए वह छोटी चोटी चीटों में धुन्दा था मतलोर जैसे हम भूता नहा है यह तो तो इसे होता है लेकिन नहीं वह ऐसे ही क्यों हुआ इसे ही क्यों हुआ उसके बार में क्यों तो ओर रिसे चुनिा खता था तेवह मझे लक्षात आला कि आपलया ला तेवडा अनते धाला होता जेवह मुर्तिना तरड़े दानते थामला होता फिर लेकक को भी ऐसे लगा कि उनको भी उतनी खुशी मिलती जितनी आर्किमेडिस को मिली थी तब क्यूंकि वो जो स्टैच्च्च्च्च्च्च्च्च् परन तो एक शो तेथा उसके लेक लेकियो गोगव ज़िए लेकिन वो उसने एक इंवेंट किया था के मुलान्यो, मी तुम्हाला एवडस सभी कि तुम्छा प्रत्यकात आर्किमेडिस देला आहिए याहात क्यम तो हर एक बच्चे के अदर एक जुपा हुआ हूए उसे जगाते रखो के तुम्हारा आस्मान हां हमेशा कुछयों यूण से भणाव रहा हुराए घ्यान झोरिक्टम हएगा था पेरा थाय। कि ये सिर्फ बड़ाई के उपर बैठावा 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 बच्चा इलगा तो अगर अगर बढ़ाई नहीं करता है तो इसका इसी और चीज में लगाओगा है तो मुझा इस को बात इसमाज में आज आ जुपनो को तुम्हें बता है जितने भी साइंटीस थे जितने कि होता है समझ ऐसे कोलम बस इंडिया निकलता लेकिन That में अइसे कि तुम लोग कहान या पड़ोगे तुम्हें पता चले का की मतलब हमारे अंदर बहुत कुछ न ताकत होते है। बहुत कुछ बोलते हैं वह हमारे अंदर चुपा होता है, आत्मत न्यान जिसे हमारे अंदर चुपा होता है, उसे ढूंडने की तरह है, ढूंडते रहोगे, तो तुम्हारे खुश्या है खुश्या मेलेगे, ओके, थैंक यू